कुलकाता पुलिस ने पुल बनाने वाली कमपनी IVR CL के पाँच अधिकारियों को इरासत में लिया है कुलकाता पुलिस कमिशनर के मताबिक जिन पाँच अधिकारियों को इरासत में लिया गया वो पुल का धाचा बनाने में लगे थे इस बीच कुलकाथा में कमपनी के लोकल आफिस को सील कर दिया गया है इसके अरावा कुलकाथा हाई कोट में एफपी आई ये दायर कर इस बात की मांग की गई है कि कमपनी इसकी जानकारी दे कि उसने पुल बनाने में किंद सामगरी का इस्तमाद गया रही है महीं अधराबाद में IVRZL की अधिकारी का ये कहना है कि उसे सिर्फ इसे सिर्फ हादसा समझा जाए कमपनी इसे गलती मानने से इंकार कर रही है कमपनी की ओर से जाच में सहीयों की बात कही है कि अधिक है प्रिखन जीने सिर्फ देदाशसा की अधिकारी अंधरण के समझा जाच सिर्फ पिपंसummy लाज FishEL में है और उम समय का रहाखर और और उपया कि質 बात है जेकर रहालं के स्पिक सार्व все बन्हे परश्यमंगाल में चार अप्रेल को पहले चरण की वोटिंग होनी है और कुलकाथा में मौत के पुल को लेकर सियासत शुरू हो गई है बीजे पी ने इस हादसे को लेकर ममता सरकार पर सवाल उठा है बीजे पी ने ता मुखतार अबास नपवी ने पूछा है कि आखिर ब्लैक लिस्टिट कंपनी से काम क्यों करवा जा रहा था बीजे पी ने आरोप लगाया कि य कर्वार्प्शन का मामला है तदकाल बिना समय गवाए हुए जो भी आसपास अविलेबिल सेंटरल फोर्सेस थी उन सेंटरल फोर्सेस को तदकाल घटना अस्तल पर रवाना किया टीमसी ने बीजे पी के आरोपों को सीरे से खारज़ कर दिया है टीमसी ने ताडिरे को ब्राइन ने राहत और बचाओ के काम में तीजी का हवाला देते हुए ममता सरकार की तारीफ की अभी ये पॉलिटिक्स का ताहिं नहीं है लेक ये जो पॉलिटिक्स कर रहा है मैं क्या पता हूँ in 2007 साल में और 2009 साल में ये ब्रिज का जो कॉंट्रेक्ट दिया था वो CPM गवश्ट से दिया लेकिं अभी ये जो हुआ हमारा सरकार में हुआ but we are not getting into the blame game we will find out who the culprits are we will find out who the culprits are अभी 25 गंटा हुआ already in 25 hours the rescue operation, the rubble has been cleared we hear that the rescue operation is over 70-80 people have been saved प्जिपी के अलावा कॉंग्रेस और लेफ्ट भी मंता पर हमला वर है कॉंग्रेस निता मनिश दिवारी और सीपिम निता निलोटपल बासु ने मंता सरकार को हाथ से के लिए जिम्मदा ठेरा है पश्चम बंगाल की मुकमंतरी को इसकी जिम्मदारी लेनी चाहिए अगर कोई दुखत हादसा हुआ है ये कहने की जगे कि वामपंत ने किया है या किसी और ने किया है पश्चम बंगाल में और अगर ऐसा दुखत और दर्दनाक हादसा हुआ है तो मुकमंतरी की सीधी सीधी जवाबदारी बनती है महज ये कहके कि वामपंग्त की जिम्मेदारी है वामपंग्त की सरकार तो पांच साल पहले चली गई थी तो जिम्मेदारी अगर आपकी है तो आपको उसकी जिम्मेदारी की कसोटी पे खड़ा उतना उतरना चाहिए तमाम इसका जो मैनुविल है जे न्यू आरेम के तहट जो प्रोजेक्ट्स का इसका जिम्हदारी स्टेट का बनता है वहीं जडियू नेता केसी त्यागे ने हादसे पर राजनीती ना करके कारणों का पता लगाने की बात कही फ्लाई ओवर का देह जाना दुरफागपून है लेकिन उन कारणों का पता लगाना चाहिए यूपी में कॉंग्रेस और बीजेपी ने विदानसभा चुनाओ के लिए रणनीती पर अमल शुरू कर दिया है कॉंग्रेस ने आज से प्रशांत किशोर के फार्मूले पर काम करते हुए यूपी में जन्संपर्क यात्रा के शुरूआ की उधर लगनों में बीजेपी राजे कारे कारणी की एहम बैठक हुई यूपी बीजेपी के प्रदेश प्रभारी ओम मातूर के धक्षिता में हुए इस बैठक में यूपी चुनाओ पर मंतन हुआ प्रदेश भर से आए बीजेपी के करीब 200 निताओं ने इसमें शिर्कत की बैटक में बीजेपी ने यूपी चुनाओ के लिए अपना एजिंडा तैकिया आप देखें इंद्रा जी ने आज से 40 साल पहले का दा गरीवी अटाओ आज भी वही नारा गरीवी अटाओ पे चल रहा है और हम उस लेन में आगे बड़े हैं तो निशित रूप से एक अच्छे सेस्मेन हमारा कारेकरता नीचे जाकर के जो कुछ हमने किया वो एक एक अच्छे को चौपाल के रूप में दस लोग, बिस लोगों के बीच पीशिले हमने बूट को टार्गेट किया है बीजेपी स्टेट एक्जेक्यूटिव की बैठेक में धाई से ज़्यादा निता शामिल हुए निताओं को किस रणनीती के तहट काम करना है कैसे सरकार के विजिन और उपलब्धियों को जंता तक पहुचाना है इसके टिप्स भी दिए गए मिशिन 2017 को लेकर बीजेपी की प्रदेश कारे समिती की बैठक संपन्न हुई है और यहाँ पर बहुत बड़ी संख्या में प्रदेश इस्तर के करीब 2500 नेता मौझूद थे और सभी को कई न कई एक संदेश देने की कोशिश की गई है कि आखिर 2017 के चुनाव में किस रणनीती के साथ आगे जाएगी बीजेपी यहाँ पर तमाम जो नेता हैं बारती जन्ता पार्टी के वो मौझूद रहे जिसमें खुद बीजेपी के प्रदेश प्रभारी ओमाथुर ने अध्यक्ष्टा की इस पूरी बैठक की हम तो बहुत बड़ी संख्या में यहाँ पर कारकरता आय हुए है कुछ लोग यहाँ पर मौझूद है यह पताईए क्या संदेश लेकर जाने वाले हैं आज जिस तरह से बैठक में आज जो हमने वो संदेश मिला है इन कमिंग जो चुनाव है उसके विशे में जो हम लोग को अपने संगठन के तरफ से आगे बाते करनी है कार करना है उसके उसमें हमनों को संदेश मिला है राश्टिये माना अधिकार आयोग ने सुखे से बेहाल बंदेल खंडवासियों को लेकर यूपी और मधवदेश सरकार को नोटिस चारी किया है एनेचारसी ने मीडिया की रिपोर्ट्स पर इस मामले में सोता संग्यान लिया है बेहाल बंदेल खंडवासियों पर 28 मार्च 2016 की रिपोर्ट को देखते हुए एनेचारसी ने इसे जीवन, सम्मानता और सम्मान के माना अधिकार का उलंगन मानते हुए नोटिस भी जाए दोनों राजियों के मुखे सचीव से इस बारे में विस्तरत रिपोर्ट तलब की है बंदेल खंड में सूखे के प्रकोब से किसानों की खुदकुशी का सलसला थमने का नाम नहीं ले रहा है यूपी के जालाओन में गर्ज और फजल की बरबादी के कारणे किसान ने आत्मात्या कर ली गटना की जानकारी मिलने पर फ्रश्टासने कदिकारी पुलिस के साथ मौके पर पहुंचे और जाच के बाद शब को पोस्टमाटम के लिए भीजा मामला उरई तैजिल क्षितर के गाम गढ़र का है जहां पर किसान चकी लाल निरंजन ने फजल बरबाद होने पर अपने खेत में लगे प्रेड़ पर फांसी लगा कर आत्मात्या कर ली मरतक किसान चकी लाल के भतीजे दिनेश कुमार निरंजन के मताबिक उसके पास चार एकड़ जमीन थी जिस पर दो बैंकों से पचास हजार का कर्ज था साथी पचास हजार का कर्ज गाउं के साहुकारों से भी ले रखा था लेकिन सूखे और उला ब्रिष्टी के कारण पूरी फ़सल बरबाद होगे जिसके चक्ते उसमें पर पुशी कर लिए सरी अपने खेत पर गए वहीं पर सुभय ये गए और दो पैर के लगवग इन्होंने वहीं बभूल के पीड़ था उसी पर उन्होंने रसी डाल के और अपने आपको फांशी लगा लिए सभी लोग आए उन्होंने पंच नाम भरके अभी बॉड़ी को पुश्टमाटम के लिए भी बेज दिया है वेडिकल के दौरा आप मुट्या आपने खेत में कर लिया गया मोके पर उनका शाओ पेंड़ पाया गया जिसे उतार करके और पुश्टमाटम के लिए भेज दिय इसके जा आप गया इसकी जा रही है और जांच के उपरांत्री सब इस अक्रप पूरी असपर-छो ंपाएगी है विवादों में घिरी यूपी की मदर्सा बोर्ट के इमतिहान को लेकर राजस सरकार को इलावाद हाई कोट से बड़ी रात मिली है मदर्सा बोर्ट के इमतिहान मदर्सों की जगए यूपी बोर्ट के स्कूलों में कराने के राज्ज सरकार के फैसले पर इलावाद हाई कोट ने भी अपनी मौहर लगा दी है कोट ने इसे मदरसों में नकल रोकने का सही कदम बताया है आपको बताया है कि मदरसा बोट से सामोही की नकल को और शिकायत हो सामुएक निकल के शिकायतों और मदरसों में बनियादी सुवधाओं की कमी के चलते राजसरकार ने एक सर्कूलर जारी किया था जिसके मताबिक मदरसा बोट के इंतिहान मदरसों की जगए यूपी बोट के परिक्षा किंद्रों में कराए जाएं लेकिन इस आदेश के खिलाफ गौतम बोटनगर की मदरसा संचालत आफरीन एहमद ने हाई पोट में एकियाज का दाखल की थी पोट ने फिलाल राजसरकार की तरफ से दी गए उस दलील पर अपनी सहमती दी है इस पैसले के बाद ये साफ हो गया है कि अब तीन अपरेल से शुरू हो रहा है मदरसा बोट के इंद्धान इस वार मदरसों से बाहर यूपी बोट के स्कूलों में होंगे जिसमें चार लाख चपन हजार साथ परिक्षारतियों को शामिल होना है इसके लिए सूबे में 1469 परिक्षा के इंद्धान मदरसे में मदरसे बोट इग्जामिनेशन नहीं होंगे बलकि सरकारी इंटर कॉलेजेज में होंगे इस नर्मे को चैलिंज करते हुए दो याचिका अदालत में देखिल की गई इंकम टैक्स पियर्स को एक बार फिर नई आफ़त इन पर चूटी है पचास लाख रुपए से ज़्यादा सालाना कमाई वाले इंडिविजुल्स और हुए फ यानि को इंकम टैक्स रिटर्ण में अपनी संपती का ब्योरा भी देना होगा संपती के लावा टैक्स पियर्स को अपनी लाबिलीटी की जानकारे भी देनी होगी वज़ा मालिया के बेटे सिधात मालिया ने यूनाइटेड ब्रिवरीज होल्डिंग लिम्टेड के नौन एग्जेक्यूटिव नौन इंडिपेंडेंट डिरेक्टिर पद से इस्तीफा दे दिया है सिधाक्त मालिया का इस्तीफा एक तीस माच से लागू माना जाएगा हाली में बैंकों का नौ करोर रुप्या का बकाया था इस कमपनी परुप सीरियस फ्राड इन्वेस्टिगेशन ओफेस याने एस एफ आईयो ने वेलफुल डिफॉल्टर विजे मालिया को 20 अप्राल तक पेश होने को काया एस एफ आईयो मालिया को एक मेने के मोलत देने को तैयार नहीं है मार्च में आटो कमपनियों की बिक्री ने रफ्तार पकड़ी है मार्च में मारुती सुजुकी की कुल बिक्री 16 फीस दी बढ़ी है इस दोरान कमपनी ने 1,39,435 कारें बेची फोक्सवेगन भारत में 3,887 वेंटो कारें रिकॉल करेगी साथी कमपनी ने इनकी बिक्री भी बंद कर भी है जिन वेंटो कारों को रिकॉल किया जा रहा है वो 1,5 लीटर डीजल इंजन और मैनुवल गियर बॉक्स वाले मॉडल्स में स्पेक्ट्रम निलामी में देरी हो सकती है दरसल रक्षा मंतराले ने स्पेक्ट्रम खाली करने के लिए एक मुहने का वक्त मांगा है पहले रक्षा मंतराले को 30 मार्ज तक स्पेक्ट्रम खाली करना था आज से निफ्टी में बड़े बदला हुए हैं अब निफ्टी में 50 की जगे 51 शेयर शामिल होंगे निफ्टी से विजानता और कियर्ण इंडिया और पी एंडी पाहर होंगे तीन दश्कों से देशी और विदेशी सेलानियों को रायस्तान की सेर कराने वाली पैलेस ओन वील्स रिल गाड़ी इस साल मसाफिरों की घर्टी तादाद के चलते रद कर दीगी है 34 साल में ये पहली बार है जब इस टेन को कोई मसाफिर नहीं मिला